आज हमें खेलना है फुटबॉल और क्या सीखना है? Coordination. ठीक है, तो आज हम क्या खेलेंगे? फुटबॉल, और फुटबॉल से क्या सीखेंगे? Coordination. Hello and welcome guys. तो आज हमारा कौन सा लेक्चर? लेक्चर नंबर सिक्स, और सिक्स लेक्चर है आखिरी लेक्चर होने वाला है हमारे इस चैप्टर का। तो चलिए class 12th business studies शुरू करते हैं। तो अगर आपने अभी तक के हमारे पांच लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो मैंने प्लेलिस्ट बना दी है, यहाँ आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, जल्दी से जाओ वहां पे देख लो। उसके बाद आप सिक्स्थ लेक्चर की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब करो, कर क्या रहे हो, कमेंट्स में जाके अपने प्रेजेंस लगाओ और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करो। सब मिलके पढ़ेंगे, एक ही स्टोरी से पढ़ेंगे तो मिलके पढ़ने में मजा ज्यादा आता है, ठीक है। तो चलो आज की क्लास को शुरू करते हैं। अब आज का हमारा टॉपिक जो है वो होने वाला है Coordination. क्या होने वाला है? Coordination. अब Coordination का मतलब क्या होता है, ध्यान से समझना। सबसे पहले ना एक फुटबॉल का गेम समझो, फुटबॉल का गेम। चलो कहाँ समझाऊं आपको, यहाँ। चलो ये देखो, ये क्या है, ये एक फुटबॉल का ग्राउंड होता है, ठीक है। एक गोल पोस्ट यहाँ होती है और एक गोल पोस्ट यहाँ होती है। इधर सारे ऑडियंस वगैरह बैठे होते हैं और यहाँ पे कुछ इनकी टीम के मेंबर्स, कुछ इनकी टीम के मेंबर्स और इनके मैनेजर्स वगैरह बैठे होते हैं। ये नॉर्मल होता है सिनेरियो। अब हम क्या करते हैं, फुटबॉल में क्या होता है, कैसे खेला जाता है। यहाँ से मान लो गेम यहाँ से बीच में शुरू होती है तो ये बॉल यहाँ पे अलग अलग प्लेयर्स होते हैं, ठीक है, इधर दूसरी टीम के प्लेयर्स होंगे। अब ये बॉल इसको पास करेगा, फिर ये आगे ले जाएगा, इसको पास करेगा, इसको पास करेगा, इसको पास करेगा। इस तरीके से करके हमें क्या करना होता है, गोल करना होता है, ठीक है। अब जरा ध्यान से समझ के बताओ, यहाँ से एक प्लेयर शुरू हुआ, नहीं जी इससे कोई मतलब नहीं, इससे कोई मतलब नहीं, मैं तो अकेला ही जाऊंगा, यूं जाऊंगा सीधा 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 और सीधा गोल मारूंगा। ऐसा देखते हो कभी होता है? नहीं। और ऐसा करने की कोई कोशिश करता है तो क्या होता है, वो फेल हो जाता है, ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है यही समझेंगे। और ये जो आपस में जो ये इसको भेजता है बॉल, वो उसको भेजता है, इसे ही हम क्या कहते हैं, Coordination कहते हैं, एक दूसरे के साथ तालमेल बिठाना, ठीक है। अब जरा देखते हैं हम इसको बिजनेस की लैंग्वेज में इसको हम कैसे समझेंगे। अब देखो Coordination कहता क्या है। Coordination वो फोर्स है, Coordination क्या है, वो ताकत है जो क्या करती है, बांधती है। किसको बांधती है? सारे अदर फंक्शंस को। अदर फंक्शंस कौन से हैं हमारे? Planning, organising, directing, staffing, controlling, ये पांच फंक्शंस पढ़े थे हमने लास्ट लेक्चर में, ठीक है। तो इन सारे फंक्शंस को बांट क्या करती है, बांधती है, ठीक है। जरा ध्यान से समझो, मैंने क्या किया, बिजनेस शुरू कर लिया। मैंने क्या किया, यहाँ पे बिजनेस शुरू कर लिया, ये बिजनेस है मेरा, और मैंने ना पांच एक्सपर्ट हायर किए, या फिर मान लो एक मार्केटिंग, ये मार्केटिंग का एक्सपर्ट है, ये एक अकाउंटिंग एंड फाइनेंस का एक्सपर्ट है, ठीक है, ये प्रोडक्शन का एक्सपर्ट है और ये एचआर का एक्सपर्ट है। एचआर मतलब वो लोग जो आ, लोगों जो भी एम्प्लॉइज के लिए पॉलिसीज वगैरह सब बनाते हैं, ये लोग एचआर के एक्सपर्ट हैं, ठीक है। चार बंदे मैंने हायर किए और चारों अपने अपने फील्ड के धुरंधर, धुरंधर मतलब एक से बढ़ के एक, कोई किसी से कम नहीं है, ठीक है। लेकिन ध्यान से सुनना, ये चारों ना आपस में बातचीत नहीं करते, ये चारों आपस में बातचीत नहीं करते, आपस में डिस्कशन नहीं करते। चारों के अंदर ना बड़ा ईगो भरा पड़ा है, मैं बड़ा तो मैं बड़ा, ठीक है, मेरी ज्यादा पहुंच है, तो ये आपस में बात नहीं करते। बताओ क्या बिजनेस सक्सेसफुल होगा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? कि मान लो मार्केटिंग वाला गया मार्केट में और माल बेचने लगा, माल बेचने लगा, मान लो ये बेचने लगा अस्सी पे, ये जाके एक लाख क्वांटिटी की डील कराया, एक लाख क्वांटिटी बेचने आया अस्सी रुपए पे डील कराया है। अब आया और बोल रहा है कि एक लाख एक लाख यूनिट मैंने बेच दिया अस्सी रुपए में। अब अकाउंटिंग या फाइनेंस वाले ने कहा अगर अस्सी रुपए में बिकेगा तो, तो प्रॉफिट ही नहीं होगा हमें, या हमें नुकसान हो जाएगा, नहीं नहीं अस्सी रुपए तो फिजिबल ही नहीं, और ये बेचा है। अगर इन्होंने आपस में डिस्कशन कर लिया होता तो क्या ऐसी नौबत आती? नहीं, ठीक है। या फिर अब आगे देखो, इसकी प्रोडक्शन वाले से भी बातचीत नहीं थी। प्रोडक्शन वाले ने क्या कहा, यार एक लाख बोल तो आया, अब अब हमें बता रहा है, अब मेरे से ज्यादा से ज्यादा कितना, सत्तर हजार, मान लो सत्तर हजार ही यूनिट में बना के दे सकता हूँ भाई उस टाइम तक जब तूने डिलीवरी का प्रॉमिस करके आ गया, उससे ज्यादा मैं कुछ भी कर लूं बना ही नहीं सकता। अब ये बड़ी प्रॉब्लम आने लगती है। तो अब ये अलग-अलग एक्टिविटीज है, देखो प्लानिंग भी करते हैं, हम ऑर्गेनाइजिंग भी करते हैं, ये भी अलग-अलग एक्टिविटीज हैं, ठीक है, डिपार्टमेंट्स अलग-अलग हैं। अब जब मुझे इनको जोड़ना है, जोड़ना कैसे, ये लोग आपस में कम्युनिकेट करेंगे, आपस में एक दूसरे से एक्सचेंज करेंगे अपने अपने प्लान्स, पॉलिसीज वगैरह, तभी जाके ये लोग क्या कर पाएंगे, एक दूसरे को समझ पाएंगे और एक दूसरे के साथ मिल के काम कर पाएंगे। और जो काम मैं इनको जोड़ने के लिए करूंगा, जो काम मैं इनको जोड़ने के लिए करूंगा, उसी को क्या कहेंगे, Coordination कहेंगे। तो Coordination का मतलब क्या होता है, फोर्स, फोर्स जो क्या कर रहा है, बांधता है, इन सबको बांध देगा, इन सब में क्या बना देगा, एक रिलेशन बना देगा, धागा बना देगा, जिससे कि ये सब क्या करने लगेंगे, एक दूसरे से कम्युनिकेट करने लगेंगे, आपस में शेयर करने लगेंगे, जिससे कि सब मिलजुल के काम करेंगे। अभी भी देखो सब अपने अपने फील्ड में बेस्ट हैं और सब अपने अपने फील्ड में बेस्ट कर भी रहे हैं, लेकिन फिर भी फायदा नहीं हो रहा। ये एक लाख बेच के आ गया लेकिन फिर भी फायदा नहीं हुआ, क्योंकि प्रोडक्शन वाले ने बोल दिया भाई मैं अपने काम में बेस्ट हूँ और मैं चाहे कितना भी कुछ कोशिश कर लूँ, हमारे पास रिसोर्सेज उतने नहीं है, हमारी फैक्ट्री ऐसी है कि सत्तर हजार यूनिट बना सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे सब बेस्ट होते हुए भी फेल हो जाएंगे क्योंकि Coordination नहीं है। तो Coordination को एक और भी बात से क्या कहा गया है कि प्रोसेस। Coordination क्या है? वो प्रोसेस है जिसके थ्रू मैनेजर, कोई भी मैनेजर, कोई भी इंसान जो मैनेज कर रहा है, वो क्या करता है? सिंक्रोनाइज, सिंक्रोनाइज कह लो या इंटीग्रेट कह लो। इंटीग्रेट का मतलब होता है जोड़ना, किसको? अलग अलग कामों को, अलग अलग कामों के ऑफ डिफरेंट डिपार्टमेंट, अलग अलग डिपार्टमेंट के अलग अलग कामों को जोड़ता है। मार्केटिंग वाले के काम को, फाइनेंस वाले काम को, प्रोडक्शन वाले काम को, सबको जोड़ता है। वो काम जो मैनेजमेंट करती है या मैनेजर करता है, उसी को हम क्या कहते हैं? Coordination कहते हैं। क्लियर है बात? जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि अगर फुटबॉल में प्लेयर्स क्या कर रहे होते, खेल रहे होते, तो आपस में बोलते हैं ना पास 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 कर, इधर पास कर, उधर पास कर, उधर पास कर। वो क्या कर रहे होते हैं? कम्युनिकेट करके अपनी अपनी पोजीशन बता रहे होते हैं, तालमेल बना रहे होते हैं। समझ में आई बात? ताकि क्या हो सके, हम लोग गोल मार सके। एक प्लेयर अगर अकेला चाहेगा तो गोल नहीं कर सकता, ऐसा देखते हो कब बहुत रेयर ऐसे चांस होगा कि कभी कर दे, अदरवाइज 99% टाइम्स फेलियर का ही सामना करना पड़ता है। तो Coordination ना हो तो it is equal to failure, चाहे आपके पास टीम कितनी ही अच्छी हो। क्लियर है बात? Now the next thing is, अब इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। यहाँ से कैरेक्टरिस्टिक्स से ही आपको इसके कुछ कीवर्ड्स मिल जाएंगे, कुछ की फीचर्स मिल जाएंगे, ठीक है। और इसके लिए हमने स्टोरी तो बनाई रखी है, टेंशन मत लो। तो कैरेक्टरिस्टिक्स में क्या कह रहा है, Coordination क्या करता है, ग्रुप एफर्ट्स को क्या करता है, इंटीग्रेट। ये देखो सभी लोग क्या कर रहे हैं, मार्केटिंग वाली टीम क्या कर रही थी, अपने एफर्ट्स डाल रही थी, फाइनेंस वाली टीम अपने एफर्ट्स डाल रही थी कि किस तरीके से हम फाइनेंस करें कि कम से कम खर्चा आए फाइनेंस करने का। प्रोडक्शन वाली टीम अपने एफर्ट डाल रही थी कि किस तरीके से हम बनाए कि अच्छी क्वालिटी प्रोड्यूस हो इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। अब ये ग्रुप में एफर्ट कर रहे हैं, अब अलग अलग कर रहे थे ना, प्रोडक्शन वाला फैक्ट्री में कर रहा है, जो मार्केटिंग वाला है वो मार्केट में घूम रहा है, ये एक जगह थोड़ी ना होते हैं। मार्केटिंग वाला मार्केट में दिन भर घूमता रहता है, प्रोडक्शन वाला फैक्ट्री में पड़ा रहता है, अकाउंट्स फाइनेंस वाले ऑफिस में पड़े रहते हैं दिन भर, ठीक है। तो ये जो ग्रुप एफर्ट्स डाल रहे हैं काम को करने के लिए, इनको जोड़ता है। कौन जोड़ता है? Coordination जोड़ता है। समझ में आई बात? तो ये क्या करता है, इंटीग्रेट करता है किसको, ग्रुप के एफर्ट को। उसके बाद क्या है अगला, ensures unity of action. Unity of action मतलब देखो, एक्शन का मतलब जो काम हो रहा है, यूनिटी का मतलब एकता, लड़की वाली एकता नहीं, एकता, ठीक है, मतलब एक साथ जो काम हो रहा है। तो मतलब ये क्या करता है, Coordination ही वो चीज है जो इंश्योर करता है। इंश्योर करता है मतलब पक्का करता है कि काम जो हम कर रहे हैं ना वो गोल को अचीव करने के लिए कर रहे हो। ऐसा ना हो कि मार्केटिंग वाला केवल अपना गोल अचीव कर रहा हो, बाकी दुनिया बाहर में जाए, मैं कैसे भी, मैं बस बेचने से मतलब है, चाहे प्रोडक्ट बन रहा हो ना बन रहा हो, नहीं। हमें क्या करना होता है, इंश्योर करना होता है यूनिटी ऑफ एक्शन। Coordination क्या है, कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है। अब देखो, जब मैनेजमेंट ही मैंने बताया है आपको कि मैनेजमेंट ही कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है, मैनेजमेंट हमेशा करते रहना पड़ता है, तो जब तक आपको मैनेजमेंट करते रहना पड़ेगा, अलग अलग डिपार्टमेंट्स है आपके पास, अलग अलग लोग काम कर रहे हैं आपके पास, तब तक तो आपको उनको जोड़ के रखना पड़ेगा, और जब तक जोड़ के रखने की जरूरत है तब तक आपको Coordination करना पड़ेगा। तो Coordination कैसा प्रोसेस हो गया, एक कॉन्टिन्यूअस, एक बार नहीं है कि एक बार आपने जोड़ दिया तो खत्म, ठीक है, आपको बार बार क्या करना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा।
देन क्या है, परवेसिव फंक्शन। परवेसिव फंक्शन मतलब कहीं भी चले जाओ, कहीं भी, कहीं भी चले जाओ, Coordination क्या करना होता है, करना होता है। मतलब Coordination का फंक्शन हमें परफॉर्म करना होता है, Coordination की प्रोसेस हमें करनी होती है। चाहे आप इंडिया में काम कर रहे हो, चाहे यूएस में काम कर रहे हो, किसी भी देश दुनिया कहीं भी काम कर रहे हो, आपको क्या करना पड़ेगा, Coordination तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि आपको ग्रुप एफर्ट्स को यूनिटी में करना है, यूनिटी ऑफ एक्शन करनी है, एक ही डायरेक्शन होना चाहिए, तो Coordination की जरूरत है, आपको सबको जोड़ के रखना है, चाहे आप कहीं भी काम कर रहे हो। देन ये किसकी जिम्मेदारी होती है, कोऑर्डिनेट करना किसकी जिम्मेदारी होती है, मैनेजर्स की। कोऑर्डिनेट करना किसकी जिम्मेदारी होती है, मैनेजर्स की। जैसे कि इस एग्जाम्पल में बताऊं तो क्या ये मार्केटिंग वाले की जिम्मेदारी है कि अकाउंट्स वाले से कोऑर्डिनेट करे, अकाउंट्स वाले की प्रोडक्शन वाले से? नहीं। अब इन सबके ऊपर क्या होगा, एक मैनेजर होगा यहाँ पे बैठा हुआ। ये जब ये इनको बोलेगा कि भाई मार्केटिंग वाले तू बेचने जा रहा है, ठीक है जा, एक बार अकाउंट्स वाले से ये, फाइनेंस वाले से ये पूछता जा कि कितना रेट कितने से कम नहीं कर सकता, ठीक है, प्रोडक्शन वाले से ये पूछता जा कि मैक्सिमम तू कितना बना सकता है, अब तू तैयार हो गया, अब तेरे को ये पता है मैक्सिमम मैं इतना माल बेच सकता हूँ, मैक्सिमम मिनिमम मेरा रेट ये हो सकता है, अब जा बेच। तो ये कौन करेगा, ये जो मैनेजर इनके ऊपर बैठा हुआ है यही इन सब में क्या करेगा, तालमेल बिठाएगा। इन लोगों का आपस का काम नहीं है, क्योंकि ये लोग तो अपने ईगो में रहते हैं। तो यहाँ पे जो ऊपर समझदार व्यक्ति बैठा होता है मैनेजर, वही इनको क्या करेगा, कोऑर्डिनेट करेगा, वही इनको जोड़ के रखेगा, बना के रखेगा, ठीक है। तो किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, मैनेजर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कोऑर्डिनेट करना। और Coordination क्या है, एक डेलिबरेट फंक्शन है। What is the meaning of deliberate function? Deliberate का मतलब होता है जानबूझकर किया जाने वाला काम, जानबूझकर, मतलब Coordination क्या है, जानबूझकर किया जाता है। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि अगर Coordination नहीं किया तो इसके अंजाम हमने देख लिए, तो Coordination जानबूझ के किया जाता है। सारे अपने फील्ड में अच्छे थे, सारे अपने फील्ड में अच्छे थे, लेकिन उनके बीच में Coordination नहीं था तो वो फेल हो गए। तो इसीलिए हम जानबूझकर उनको क्या कराते हैं, कम्युनिकेट कराते हैं, उनको जोड़ते हैं ताकि हम सक्सेसफुल हो सके। तो ये जानबूझकर किया जाने वाला काम है, ठीक है। बुक में से भी आपको सारे हाईलाइटेड पॉइंट्स दिखाऊंगा, मेन क्रक्स मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। चलते हैं आप बुक की तरफ। बुक में आना जरा, यहाँ देखो क्या कह रहा है, Coordination क्या प्रोसेस है जिससे मैनेजर क्या करता है, सिंक्रोनाइज करता है एक्टिविटीज को डिफरेंट डिपार्टमेंट के, ठीक है। अगला क्या है, Coordination वो फोर्स है जो बाइंड करता है अदर फंक्शन ऑफ Management. दोनों ही बातें आपको बता दी मैंने, ठीक है। उसके बाद coordination is sometime considered a separate function of management. यहाँ पे ध्यान देना, Coordination को क्या कहते हैं, सेपरेट फंक्शन माना जाता है कई बार। सेपरेट फंक्शन मतलब पांच हमने पढ़े हैं, ये छठा बन जाता है, ऐसा माना जाता है। The It is however the essence of management, मतलब ये क्या है, Management का क्या है, समरी। एसेंस का मतलब क्या होता है, सार, सार बोले तो समरी, ठीक है ना, मतलब क्रक्स। Management का पूरा क्रक्स क्या है, Coordination ही। एक तरह से सिंपल सिंप्लिसिटी में बोलते तो Coordination ही Management का क्या है, क्रक्स है। सबको मिला जुला के साथ में लेके चलना, यही तो Management होता है, ठीक है ना, ताकि हमारा गोल अचीव हो सके, और यही हमें Coordination में करना होता है। तो बेसिकली कहूँ तो ये एक तरह से क्या है, शॉर्ट समरी है Management की, ठीक है। तो ये क्या है, सेपरेट फंक्शन है? जी नहीं, ये सेपरेट फंक्शन नहीं है, क्या है, एसेंस है Management का। यहाँ से क्वेश्चन बहुत बनता है, ये पॉइंट एसएसपी मार्क कर लो, यहाँ से क्वेश्चन बहुत बनता है, essence of management, essence of management. कई बार ये भी पूछा जाता है कि क्या है, सेपरेट फंक्शन है, तो नहीं है, कभी कभार इसको माना जाता है, लेकिन ये है नहीं। क्लियर है बात। उसके बाद अगला क्या है, it is through the process of coordination that a manager ensures the orderly arrangement of individual. क्या कह रहा है कि ये, ये प्रोसेस हुई Coordination का क्या है, जो मैनेज, मैनेजर को इंश्योर करता है कि सारी चीजें अरेंज्ड मैनर में, जैसा सोचा था इंडिविजुअल के सारे ग्रुप एफर्ट्स वो वैसे ही चलते रहे, ताकि एक्शंस में क्या हो, यूनिटी हो, जितने भी मेहनत लग रही हो एक दिशा में, एक सही दिशा में लग रही हो, एक सही डायरेक्शन में लग रही हो, ताकि हमारा गोल अचीव हो पाए। यही क्या है, Coordination में हम करते हैं, ठीक है। उसके बाद Characteristics ऑफ Coordination, सबसे पहला ग्रुप एफर्ट्स। तो क्या करता है, coordinate, coordination integrates group effort, पूरे ग्रुप के एफर्ट को क्या करता है, जोड़ता है ये। उसके बाद इंश्योर्स यूनिटी ऑफ एक्शन। तो यूनिटी ऑफ एक्शंस का मतलब क्या हुआ कि जो भी एक्शन, जो भी काम कर रहे हैं अलग अलग डिपार्टमेंट्स, उनके बीच में उनको आपस में इस तरीके से जोड़ना ताकि एक ही डायरेक्शन में काम हो। तो वही कह रहे हैं, देखो production and sales department have to coordinate their work so that the production take place according to the demand in market. Coordination is a continuous process, चलते रहने वाला प्रोसेस है, कुछ भी नया नहीं है। परवेसिव फंक्शन हर जगह किया जाता है, कहीं भी ऐसा नहीं है कि नहीं किया जाता। हर डिपार्टमेंट के अंदर Coordination करने की जरूरत होती है, अलग अलग डिपार्टमेंट्स को जोड़ने के लिए Coordination करने की जरूरत होती है। उसके बाद है हमारा, उसके बाद क्या कह रहा है कि coordination is the responsibility of all managers. सबकी किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, मैनेजर्स की, मिडल लेवल मैनेजर्स की। देखो middle level management coordinate with both the top level and first line, बताया था ये ब्रिज होते हैं, तो यही टॉप से भी करते हैं, यही नीचे वाले लाइन से भी करते हैं, सबऑर्डिनेट से भी करते हैं। अगला क्या है हमारा, coordination is a deliberate function. Deliberate function का मतलब जानबूझकर किया जाने वाला काम। तो देखिएगा यहाँ पे वही कहा जा रहा है, even where member of a department willingly cooperate and work. मान लो कि दो डिपार्टमेंट के मेंबर खुद ही बिना कहे ही क्या कर रहे हैं, आपस में मिल बैठ के काम कर रहे हैं, तो भी Coordination क्या करता है, उसे एक डायरेक्शन देता है। वो जो मिल बांट के काम कर रहे हैं उसे एक डायरेक्शन देता है। फॉर एग्जाम्पल कई बार ऐसा भी तो हो सकता है दो डिपार्टमेंट के लोग हैं, वो कोऑपरेटिव बड़े हैं, लेकिन क्या करते हैं, मिलके हँसी मजाक करते हैं, मजे वाले काम करते हैं, ठीक है, तो हमें इस बात का भी ध्यान रखना है कि जरूरी नहीं कि दो अगर डिपार्टमेंट के बीच में कोऑपरेशन है तो वो हमारे जो गोल है उसी के डायरेक्शन में होगा। हो सकता है ना, जैसे मान लो एक ऑर्गेनाइजेशन है तो अब दो अलग अलग डिपार्टमेंट है, दो अलग अलग डिपार्टमेंट के लोगों के अंदर दोस्ती इतनी हो जाए कि वो लोग मिलते भी हैं, अच्छे से बात करते हैं, एक दूसरे के साथ अच्छे से बिहेव करते हैं, ठीक है, लेकिन काम को लेकर बात ही नहीं करते, काम की तरफ ध्यान ही नहीं होता, तो ये भी नहीं होना चाहिए। तो Coordination वही क्या करता है कि coordination gives a direction to that willing spirit. वो लोग अब खुद की मर्जी से ही इतने अच्छे से रह रहे हैं तो उसको एक डायरेक्शन दे देगा किसमें, अपने गोल को अचीव करने की तरफ। वो, वो जो अच्छाई है, वो जो मिलजुल के काम कर रहे हैं, उसको अपने गोल को अचीव करने की तरफ उस मेहनत को लगाएगा, ना कि वो मेहनत कहीं वेस्ट हो जाए कि जैसे हँसी मजाक में या इस तरह की एक्टिविटीज में जो कि फालतू की होती हैं ऑर्गेनाइजेशन के अंदर या ऑर्गेनाइजेशन के नजरिए से। तो cooperation in the absence of coordination may lead to wasted effort and coordination without cooperation may lead to dissatisfaction among employees. यही कह रहा है कि कोऑपरेट कर रहे हैं एक दूसरे से लेकिन Coordination नहीं है सबके बीच में, तो उनके एफर्ट्स क्या हो जाएंगे, खराब हो जाएंगे, वेस्ट हो जाएंगे। और Coordination कर रहे हैं हम और दोनों में कोऑपरेशन ही नहीं है, हम चाह रहे हैं कोऑर्डिनेट कर रहे हैं लेकिन वो लोग आपस में क्या नहीं है, खुशी नहीं है, आपस में बात बातचीत ही नहीं करना चाहते, आपस में आ, मतलब कम्युनिकेट ही नहीं करना चाहते। तो इसमें क्या होगा, डिससेटिस्फैक्शन अमंग एम्प्लॉइज। एम्प्लॉइज क्या होंगे, डिससेटिस्फाइड होंगे। देखो जबरदस्ती एक तरह से हो गया ना कि उनसे बात करो, उनसे पूछा करो, तो लगता है यार ये अलग है, उससे भी पूछना पड़ेगा अब, ठीक है, तो ऐसी माइंडसेट बनने लगता है। अब ये हमारा टॉपिक था। बेसिकली क्या है, Coordination क्या है, एसेंस है। एसेंस मतलब अगर मैं कहूँ समरी, ये ये लाइन याद रखना है, यहाँ से बहुत सवाल निकलते हैं। उसके बाद अगला आता है हमारा इंपॉर्टेंस ऑफ Coordination. अब इंपॉर्टेंस ऑफ Coordination का क्या है, Coordination से क्या होता है, साइज ग्रो करता है ऑर्गेनाइजेशन का, ग्रोथ इन साइज। देखो जब आप बड़े साइज का ऑर्गेनाइजेशन बनाओगे, ठीक है, और तो फिर उसमें आप अगर Coordination नहीं करोगे, एक दूसरे के साथ लोग बातचीत नहीं करेंगे, एक दूसरे के साथ शेयर नहीं करेंगे, एक दूसरे के साथ काम मिलके नहीं करेंगे, तो क्या होगा, बड़ा ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि बड़े ऑर्गेनाइजेशन में धीरे धीरे इंप्लॉइज क्या होते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं। अब बढ़ते जाएंगे तो हमें Coordination की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी, और जहां Coordination अच्छा हो जाएगा तो यही क्या बन जाएगा इसकी इंपॉर्टेंस कि आप साइज अपने ऑर्गेनाइजेशन का क्या कर सकते हो, तेजी से बढ़ा सकते हो, फिर भी कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि सब लोग मिलजुल के काम करने वाले होंगे, वहां का कल्चर ऐसा बन चुका होगा। देन आता है फंक्शनल डिफरेंशिएशन। फंक्शनल डिफरेंशिएशन का मतलब क्या होता है, ध्यान से समझिएगा। फंक्शनल डिफरेंशिएशन का मतलब होता है, देखो हर फंक्शन या हर डिपार्टमेंट की अगर मैं बात करूं तो जैसे मार्केटिंग डिपार्टमेंट है, फाइनेंस डिपार्टमेंट है, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है, इन सब का अपना पर्सनल गोल भी तो होता है। मार्केटिंग का होता है कि भैया सेल्स को मान लो 10-20% से बढ़ा देना है, ठीक है। फाइनेंस का होता है कि प्रॉफिट को 10-20% से बढ़ा देना है। अब जरूरी नहीं है कि सेल के थ्रू ही प्रॉफिट बढ़े, ठीक है ना। बहुत सारे और भी तरीके होते हैं प्रॉफिट को बढ़ाने के, जैसे कॉस्ट कटिंग वगैरह, इस तरह के बहुत सारे होते हैं। प्रोडक्शन वाले का क्या एम होता है कि पंद्रह परसेंट से इस साल प्रोडक्शन बढ़ा देना, हमें तो माल बनाने से मतलब है। तो इन सबके अलग अलग गोल्स होते हैं, क्योंकि इनका क्या फंक्शन क्या है, डिफरेंट है, डिफरेंट फंक्शन है। ये अपने फंक्शन को अच्छे से तभी कर पाएंगे जब क्या हो, Coordination हो। Coordination से ही ये आपस में एक दूसरे के बारे में भी हमेशा अपडेटेड रहेंगे और काम को अच्छे से कर पाएंगे, और फंक्शनल डिफरेंशिएशन का बिजनेस को फायदा मिलेगा। बिजनेस को कैसा फायदा मिलेगा, देखो ये वैसे तो अपना पर्सनली अपने अपने काम की तरफ ध्यान देंगे, सेल्स बढ़ाने पे ध्यान देगा, प्रोडक्शन बढ़ाने पे ध्यान देगा, ठीक है, लेकिन ऐसा भी नहीं होगा, ऐसा भी नहीं होगा कि इनको एक दूसरे के बारे में पता ही नहीं होगा कि मेरे को माल कितने में बेचना है, मेरा कितना माल बन सकता है। मार्केटिंग वाले का नो डाउट सेल बढ़ाने पे ध्यान होगा दस बीस परसेंट, लेकिन उसके दिमाग में ये भी होना चाहिए या होगा कि प्रोडक्शन वाला कितना प्रोडक्शन कर पाएगा इस पर, कितने की मैंने उससे कह दी है, ठीक है ना। तो फंक्शन, अलग-अलग फंक्शन जो हम करते हैं डिफरेंशिएशन की अलग-अलग डिपार्टमेंट बांट देते, तो इसका फायदा भी हमें कम मिलेगा अगर हमारे पास Coordination होगा तो ही हमें फायदा मिलेगा। यहाँ देखिएगा बुक से, अच्छा बुक से तो मैंने पहला पॉइंट भी नहीं दिखा, तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ देख लेना क्या है, growth in size. As organization grow in size the number of people employed by organization also increases. लोग बढ़ते ही जाते हैं, मेन मुद्दे पे आते हैं। It is important to harmonize in individual goal and organizational goal through coordination. देखो मैंने बताया था किसमें, ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव में, जो ऑब्जेक्टिव्स ऑफ Management में बताया था कि ऑर्गेनाइजेशन का गोल अलग होता है और पर्सनल जो लोग एम्प्लॉइज काम कर रहे होते हैं उनका गोल अलग होता है। अब हमें Coordination के थ्रू इस तरीके से जोड़ना होता है दोनों के गोल को कि दोनों का गोल अचीव हो जाए। जैसे बिजनेस क्या कहेगी, बीस परसेंट से प्रॉफिट बढ़ा दो मेरा एम्प्लॉइज को, काम अच्छे से करो, इतने तगड़े तरीके से काम करो, बीस परसेंट से अगर प्रॉफिट बढ़ गया तो हर एक की सैलरी दस परसेंट से बढ़ा दूंगी। अब यहाँ देखो इंडिविजुअल गोल होता है कि अच्छी सैलरी मिले, ऑर्गेनाइजेशन का गोल होता है अच्छा प्रॉफिट हो, और अब दोनों का क्या हो जाएगा इससे, ये Coordination ही तो था जिससे क्या हो गया, दोनों के गोल को इस तरीके से सिंक्रोनाइज, इंटीग्रेट, जोड़ दिया गया, हार्मोनाइज कर दिया गया, ठीक है। तो यही क्या होता है, इससे क्या होता है, साइज बढ़ाने में भी हेल्प मिलती है और बड़े साइज में भी ऑर्गेनाइजेशन बड़े ही अच्छे तरीके से काम करती है, गड़बड़ नहीं होती, कियोस नहीं होता, ठीक है। फंक्शनल डिफरेंशिएशन में हम क्या देखते हैं कि हर एक फंक्शन जो काम है वो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में, अलग-अलग प्रोडक्ट्स में बटा होता है, जैसे सेक्शंस में बटा होता है, कई बार कई बार डिपार्टमेंट्स में बटा होता है अलग-अलग में, ठीक है। तो उसके हिसाब से हमें काम करना होता है। हाउएवर, यहाँ से पढ़ना, however all departments and individuals are interdependent.
देखो, वैसे तो डिपार्टमेंट्स इंडिविजुअल होते हैं अपना अपना काम करना होता है, लेकिन एक दूसरे से डिपेंडेंट भी तो होते हैं। मैंने अभी बताया, प्रोडक्शन वाले ने प्रोडक्शन नहीं किया, आप बेच आए माल तो गड़बड़, प्रोडक्शन वाले ने ज्यादा प्रोडक्शन कर दिया, आपने बेच नहीं पाए तो गड़बड़। तो ये एक दूसरे पे क्या है, डिपेंडेंट ही तो है, इंटरडिपेंडेंस है एक दूसरे पे के ऊपर, ठीक है। तो the process of linking activities of various department is accomplished by coordination. तो इसी तरीके से हर एक अलग-अलग एक्टिविटीज के प्रोसेस को जब हम लिंक करते हैं, ये किसके थ्रू पॉसिबल होता है, Coordination के थ्रू। और तीसरा जो इंपॉर्टेंस है वो है स्पेशलाइजेशन का, मतलब Coordination के थ्रू हमें स्पेशलाइजेशन का फायदा मिल पाता है। कैसे, ध्यान से समझना। मैंने क्या बताया था, मैंने मार्केटिंग के लिए मस्त सबसे बढ़िया बंदा हायर किया, फाइनेंस के लिए सबसे बढ़िया बंदा हायर किया, प्रोडक्शन के लिए सबसे बढ़िया बंदा हायर किया। ये अपने अपने फील्ड के एक्सपर्ट है, स्पेशलिस्ट है। अगर इनके बीच में Coordination होगा तभी तो मुझे उनके इनके स्पेशलाइजेशन का फायदा मिलेगा, वरना ये अगर इनके बीच में Coordination ही नहीं होगा तो फिर तो मैंने बताया था ना अभी कोई फायदा नहीं है। Coordination होगा तभी इनके स्पेशलिटी का फायदा भी मिलेगा, Coordination नहीं होगा, आपस में एक बात नहीं करेंगे, कोऑर्डिनेट नहीं करेंगे तो क्या नहीं होगा, इनके स्पेशलाइजेशन का फायदा नहीं होगा। तो स्पेशलाइजेशन का फायदा कब उठाया जा सकता है, जब Coordination एग्जिस्ट करता हो। अब अब यार जिसका इंतजार होता है तुम्हें स्टोरी, और ये स्टोरी तो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्यों? क्योंकि ये टॉपिक ही हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है। टॉपिक के ऊपर एसएसपी मार्क कर लेना, ठीक है। तो अलग अलग तरह के क्वेश्चन आते हैं। अब बढ़ते हैं स्टोरी की तरफ। अब देखिएगा फुटबॉल जो गेम है वो कैसा गेम है, एक परवेसिव गेम है। परवेसिव गेम बोले तो मतलब हर जगह खेला जाता है। देखोगे आप पूरी दुनिया में हर जगह ही फुटबॉल खेला जाता है, मोस्टली जगहों पे। तो फुटबॉल कैसा गेम है, एक परवेसिव गेम है। परवेसिव से कौन सा पॉइंट हो गया हमारा, ये देखिए यहाँ वाले पॉइंट्स याद करा रहा हूँ, ये सारे ये वाले। तो कैसा फंक्शन है हमारा फुटबॉल, परवेसिव गेम है, मतलब Coordination कैसा फंक्शन है, परवेसिव फंक्शन है, ठीक है। जिसमें क्या होता है, कॉन्टिन्यूअसली लगातार प्लेयर्स क्या करते हैं, ग्रुप बना के, ग्रुप बना के एक दूसरे को बॉल पास करते हैं ना, और क्या करते हैं, गोल करते हैं। तो वही क्या है, कॉन्टिन्यूअसली लगातार क्या करते हैं, ग्रुप बना के यूनिटी के साथ क्या करते हैं, एक्शन करते हैं। एक्शन मतलब गोल करते हैं। तो यहाँ से तीन पॉइंट मेरे निकले, क्या, कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है, ठीक है। ग्रुप एफर्ट को क्या करता है, इंटीग्रेट करता है। तो इंटीग्रेट ग्रुप एफर्ट, ग्रुप से क्या याद रखोगे, इंटीग्रेट ग्रुप एफर्ट। उसके बाद यूनिटी के साथ एक्शन करते हैं, तो यूनिटी ऑफ एक्शन। यहां से हमारे कितने पॉइंट्स हो गए, चार। तो फुटबॉल कैसा गेम है, एक परवेसिव गेम है, जिसमें कॉन्टिन्यूअसली क्या करते हैं, ग्रुप बना के यूनिटी के साथ क्या करते हैं, गोल करते हैं, एक्शन करते हैं, ठीक है। और देखा होगा आपने साइड में खड़ा होकर मैनेजर क्या कर रहा होता है, हमेशा डायरेक्शन दे रहा होता है। तो साइड में खड़ा होकर मैनेजर क्या कर रहा होता है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को निभाता है। तो यहां से क्या पॉइंट निकल के आ गया, responsibility of all managers, responsibility of all managers, ठीक है। और बीच बीच में आपने देखा होगा प्लेयर्स क्या करते हैं, एक दूसरे को परेशान करते हैं, थोड़ा धक्का दे देते हैं, गिरा देते हैं, ठीक है ना। तो प्लेयर्स क्या करते हैं, एक दूसरे को डेलिबरेटली, डेलिबरेटली बोले तो जानबूझकर परेशान करने के क्या करते हैं, काम करते हैं, फंक्शन करते हैं। तो एक और क्या आ गया हमारा डेलिबरेट फंक्शन। तो हमारे सारे पॉइंट्स यहाँ से कवर हो गए। क्या होता है, परवेसिव होता है, परवेसिव फंक्शन, दूसरा कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस, तीसरा group efforts, integrates group effort, चौथा unity of action, ensures unity of action, पांचवा रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑल मैनेजर्स और छठा डेलिबरेट फंक्शन। तो ये हमारे क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। और इसकी इंपॉर्टेंस की कोई स्टोरी बनाई नहीं क्योंकि जरूरत नहीं है, तीन ही तो पॉइंट है यार, growth in size, functional differentiation और specialisation. Growth in size, functional differentiation, specialisation. चार बार बोलोगे याद हो जाएगा, चार बार लिख के देखोगे बिल्कुल ऐसा रट जाएगा कि दोबारा जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे हमने क्या कर लिया है, सारे के सारे टॉपिक्स को कवर कर लिया है। पहला चैप्टर यहाँ पे अब हमारा खत्म होता है बुक्स। तो यार क्वेश्चंस को ना रहने देते हैं अब क्वेश्चंस की, क्योंकि अब मैं सेपरेट एक वीडियो बनाने वाला हूँ जिसमें बहुत सारे case studies को डिस्कस करने वाले हैं हम, तो उसी में जो भी बचे कुछ क्वेश्चंस है उसको कर लेंगे। तो आज की वीडियो को हम यहीं पे खत्म करते हैं। स्टोरी याद रखना, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब करो यार, कमेंट किया करो और लाइक करो, शेयर तो जरूर करो अपने दोस्तों के साथ। बिना शेयर करे जा रहे हो तो पाप है पाप, ठीक है। तो और अगर किसी भी तरह की क्वेरी है, ये नोट्स चाहिए आपको, तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करो, हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन करो, हमें मैसेज कर सकते हो, Facebook, हर जगह हम अवेलेबल हैं, सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।